Hello everyone, welcome to my channel chemistry by pawan sir. आज हम इस वीडियो में hund's rule of maximum maximum multiplicity के बारे में डिस्कस करेंगे। तो आइए वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो को शुरू करने से पहले जो लोग चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी प्रेस कर दें, जिससे आने वाले हर वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। तो आइए शुरू करते हैं वीडियो को। Hund rule multiplicity, Hund rule of multiplicity या एंड multiplicity आप कह सकते हैं। तो हम लोग देखेंगे this rule deals with the filling of electron into degenerate orbitals. मतलब ये रूल जो आपका रूल है hund's rule, ये क्या करता है, डील्स करता है फीलिंग ऑफ इलेक्ट्रॉन, इलेक्ट्रॉन को किस तरह से फील किया जाएगा, भरा जाएगा इनटू डीजनरेट ऑर्बिटल्स। डीजनरेट का मतलब क्या होता है, इक्वल एनर्जी वाले ऑर्बिटल्स में इलेक्ट्रॉन को किस तरह से भरा जाएगा, ये बताएगा आपको hund's rule. तो देखिए, according to this rule the distribution of electron in orbitals of a subshell is done in such way that the unpaired electron, unpaired electron are maximum and their spin is in the same direction, that is the orbital of a subshell are first filled by unpaired or single electron with each other. When all the available orbitals are filled up and then only the pairing will start. तो देखिए क्या है, distribution of electron in orbital, electron का डिस्ट्रीब्यूशन ऑर्बिटल में इस तरह से होना चाहिए, आपके सबसेल जो आपके सबसेल होते हैं is done in such way that unpaired electron are maximum. सबसे पहले क्या होंगे आपके इलेक्ट्रॉन जो होंगे वो अनपेयर्ड होंगे, देयर स्पिन इज सेम और सेम स्पिन के होंगे, सेम स्पिन सेम डायरेक्शन, जो स्पिन होगा उनका क्या होगा, सेम डायरेक्शन होगा, यानी अपवर्ड होगा तो अपवर्ड होगा या डाउनवर्ड होगा तो डाउनवर्ड होगा सभी का। That is orbital of subshell are first filled by unpaired or single electron. सबसे पहले हम सबसेल में क्या करेंगे, फर्स्ट फील्ड क्या करेंगे, अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन या कह सकते हैं आप सिंगल इलेक्ट्रॉन को भरेंगे। जितने भी आपके सब ऑर्बिटल होंगे सब में सिंगल इलेक्ट्रॉन भरा जाएगा with each other. When all the available orbital, जितने भी वहां सबसेल आपके ऑर्बिटल अवेलेबल होंगे सब में क्या होगा, सबसे पहले सिंगल इलेक्ट्रॉन फिल किए जाएंगे and filled up then only the pairing of pairing will start. उसके बाद हम क्या करेंगे, उसमें पेयरिंग कर शुरू करेंगे। तो ये बताता है आपका hund's rule. तो एग्जाम्पल से समझते हैं, आपको और अच्छे से समझ में आएगा।
देखिए मान लीजिए पी सबसेल है, इसमें three orbit, three orbitals having same energy. P में क्या होते हैं, थ्री ऑर्बिटल्स होते हैं और भी सेम एनर्जी के होते हैं, मतलब डी जनरेट ऑर्बिटल्स होते हैं। तो यहाँ पी एक्स होता है, पी वाई होता है, पी जेड। सपोज कि इसमें तीन इलेक्ट्रॉन आपको फिल करना है, तो आप इस तरह से फिल कर सकते हैं, एक में दो इलेक्ट्रॉन, इसमें सिंगल इलेक्ट्रॉन। दूसरा आपको इस तरह से फिल कर सकते हैं, दो की स्पिन क्या हो रही है, अपवर्ड है, एक की स्पिन क्या हो रही है, डाउनवर्ड है। एक आप इस तरह फील कर रहे हैं कि तीनों की स्पिन क्या है, अपवर्ड है और तीनों अनपेयर्ड है। तो हुंड रूल के अनुसार सही तरीका जो भरने का आपका है ये क्या है, राइट है। सबसे पहले हम क्या करेंगे, सिंगल सिंगल इलेक्ट्रॉन तीनों ऑर्बिटल में भरेंगे, वो भी सेम स्पिन के। यहाँ पर ए भी रॉन्ग है और ए भी क्या है, रॉन्ग है। First single, first single field है, लेकिन क्या है, रॉन्ग है। स्पिन इज नॉट पैरेलल, यहाँ स्पिन पैरेलल नहीं, इसलिए क्या रॉन्ग है। और ये आपका क्या है, सही तरीका है भरने का। आगे हम लोग देखते हैं example N seven, atomic number seven है, तो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन होगा one S two, two S two, two P three. तो यहाँ सबसे पहले वन एस ऑर्बिटल आएगा, तो इसमें एक इलेक्ट्रॉन जाएगा, फिर दो इलेक्ट्रॉन, फिर टू एस आएगा, एक इलेक्ट्रॉन, फिर दो इलेक्ट्रॉन, फिर जब टू पी थ्री है की बारी आएगी, यहाँ देखिए P X, P Y, P Z, तीन डिजेनरेट ऑर्बिटल है। तो यहाँ एक आप इस तरह से भर सकते हैं, पहले आप सिंगल इलेक्ट्रॉन भरेंगे, अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन सेम स्पिन के। दूसरा तरीका आप इस तरह से भर सकते हैं, लेकिन ये तरीका आपका क्या है, रॉन्ग है, और ये तरीका क्या है, राइट है, क्योंकि यहाँ पर क्या है, multiplicity आपकी ज़्यादा होगी और इसमें multiplicity क्या होगी, कम होगी। और hund's rule ने ऐसा क्यों कहा, इससे क्या होता है कि आप जानते हैं कि इलेक्ट्रॉन पे क्या होता है, निगेटिव चार्ज होता है, तो रीजन है इलेक्ट्रॉन रिपल्सन, वहाँ रिपल्सिव फोर्स क्या होगा, कम होगा। अगर सिंगल सिंगल पहले भरा जाएगा फिर इसको पेयर्ड किया जाएगा तो जो इलेक्ट्रॉन का रिपल्सिव फोर्स होगा वो आपको कम मिलेगा। तो आगे देखते हैं हम लोग, फॉर एलिमेंट एन नाइट्रोजन के लिए हम लोग multiplicity देखेंगे हाईएस्ट कब होगा, और जब हाईएस्ट होता है वही क्या होता है, सही रूल इलेक्ट्रॉन फिल करने का भी होता है, हुंड का रूल भी वही होता है। जब multiplicity क्या होगा, सबसे हाई होगा, वही सबसे फिल करने का अच्छा रूल होगा। देखिए नाइट्रोजन के लिए हम लिखते हैं one S two, two S two, two P three. इसे देखिए तीन तरीके से आप फिल कर सकते हैं। तो वन एस टू एस तो सेम रहेगा, इस, इसकी बात नहीं करेंगे, यहाँ पे बात करेंगे टू पी थ्री का। तो एक आप भर सकते हैं P X, P Y, P Z में अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन भर सकते हैं सेम स्पिन का। तो यहाँ multiplicity आप निकालेंगे तो क्या होगा, अपवर्ड है तो पहलू plus half plus half plus half, क्योंकि यस स्पिन का क्या होता है, स्पिन क्वांटम नंबर की दो वैल्यू होती है, एक माइनस हाफ एक प्लस हाफ। अपवर्ड के लिए प्लस हाफ होता है, डाउनवर्ड के लिए माइनस हाफ। तो तीनों अपवर्ड है तो plus half plus half plus half, यानी थ्री बाई टू आएगा।
दूसरे केस में देखिए इस तरह से आप भरेंगे, दो अपवर्ड एक डाउनवर्ड, जो कि रंग तरीका है, लेकिन यहाँ से स्पिन multiplicity क्या आएगा, प्लस हाफ माइनस हाफ कट जाएगा, प्लस हाफ प्लस हाफ आ जाएगा। तीसरा तरीका है आपको फील्ड कर देंगे, एक अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन रहेगा, उस केस में भी क्या आएगा, हाफ multiplicity आएगी। तो multiplicity मैक्सिमम कहाँ रही, यहाँ पे आ रही है। अगर यहाँ पर आपको मैक्सिमम multiplicity है, मतलब सही तरीका इलेक्ट्रॉन भरने का यही है। तो ये बताता है आपका Hund rule. All electron in single filled orbital have the same spin. मतलब सबसे पहले क्या करेंगे, सभी इलेक्ट्रॉन आपके सिंगल फील्ड होंगे ऑर्बिटल में और वो भी सेम स्पिन के। इसी तरह से आप अगर एल्यूमिनियम के लिए देखते हैं तो एल्यूमिनियम के देखिए थर्टीन होता है, one S two, two S two, two P six, three S two, three P one. तो यहाँ तक तो आप पेड़ भर ही देंगे, यहाँ पर भर देंगे। अब एक सिंगल इलेक्ट्रॉन बचा है और डीजनरेट ऑर्बिटल, इसे कहीं भी रख सकते हैं, पी एक्स में भी रख सकते हैं, पी वाई में भी रख सकते हैं और पी जेड में भी रख सकते हैं इसे। या आप आयरन के लिए देखेंगे ट्वेंटी सिक्स होता है, यहाँ पे हमने लास्ट कॉन्फ़िगरेशन दिखाया है, फोर एस टू होता है और थ्री डी सिक्स होता है। तो फोर एस में दो पेयर हो जाएगा। थ्री डी में सिक्स इलेक्ट्रॉन फिल करना, सबसे पहले आप क्या करेंगे, सिंगल इलेक्ट्रॉन भरेंगे सेम स्पिन में, फिर क्या करेंगे उसका पेयर करेंगे। तो यहाँ से आपको Hund rule विथ एग्जाम्पल के साथ बता दिया गया। उम्मीद है आपको अच्छे से समझ में आया होगा। अगर समझ में आया है दोस्तों तो कमेंट करके ज़रूर बताएं हमें, कमेंट बॉक्स में लिखें आपको वीडियो कैसा लगा है। अगर अच्छा लगा है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी प्रेस कर दें, जिससे आने वाले हर वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। और अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। Thank you watching for this video.